जिन्हे सपने देखना अच्छा लगता है उन्हें रात छोटी लगनी चाहिए और जिन्हे सपने पूरा करना अच्छा लगता है उन्हें दीन जो है वो छोटा लगना चाहिए अब आप सभी जो भी मेरे भाई बैन बीडियो देख रहे हैं वो सभी कोई अपने future को लेकर सपने देख रहे हैं अब आप सभी बता पाएंगे अच्छे तरीके से क्योंकि तैयारी आप कर रहे हैं कि आप रात में कितने देर जग कर पढ़ते हैं अपने strategy के उपर काम करते हैं और ये रोज और दीन में जो है वो अपने सपने की पीछे भाग रहे हैं यारी पढ़ाई पर ज़्यादा time दे रहे हैं कि आपको करना क्या है और ये daily कर रहे हैं जब तक आपका exam हो नहीं जाता क्योंकि वो एक दिन का exam जो है वो आपके future को decide करेगा और वो एक दिन का exam जो है पीछे की 4-5 महने की कड़ी महनत का एक दिन जो है वो नतीजा निकलता है तो आप क्या कर रहे हो daily ये आपको बहुत अच्छी तरह से पता है तब आप बोलोगे भाईया अपने सपने को पूरा करने में सक्छम हम बन चुके क्लास को स्टार्ट करूँगा और बोलूँगा चैमल के उपर जो भी नए है चैमल को subscribe करने के बाद notification के बेल को धबा दीजेगा ताकि हर एक क्लास का update मिलता रहे और एक बात और बोलूँगा किसी भी एकजाम का मोग टेस्ट, प्राक्टिस सेट या ओल्लाइन सेट किसी भी एकजाम का बैंक हो, रेलवे हो, SAC हो किसी भी एकजाम का जो टेस्ट है ना आप अपने फोन पर दे सकते हैं ताकि आप एक्जाम से पहले जज कर पाओ, एक्जाम जैसे पेपर में आप स्कोर कितना कर पा रहें, इसके लिए आप हमारा एप्लिकेशन सक्सेस की 98 डाउनलोड कर सकते हैं गूगल के प्ले इस्टोर से, और एक बात सापने बोलूँगा, अगर 349 वाला पैकेज बाई करते हैं, एक साल के वैलिडिटी के साथ, यानि अगर 349 वाला पैक लेते हैं, तो एक साल के वैलिडिटी के साथ आपको हर एक एक इक्जाम का टेश्ट दिया जाएगा, ठीक है, और कम से कम हर एक्जाम का कम से कम 20-25 सेट आपको दिया जाएगा, तो आज cover करने वाले हैं हम सभी 2 और 3 February के important current affair और कल रात को साड़े 11 बजे मैंने आप सभी को budget के top 35 question एक एक पॉइंट को बहुत बहतरीन तरीके से समझाया है video भी दे दिया है तो please वो video पूरा देखने के बाद video जो है वो आप सभी download कर लीजिएगा तो देखते हैं आज का पहला जो प्रस्त है हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है और आज का जो पहला question वो यह है कि भारत की पहली यानि भारत का पहला super fab lab का निर्मार करने के लिए लगबक किसी भी machinery का उदगाटन कहा किया गया है और यह किया गया है आपका कोची में जो आपका केरला में पढ़ता है और केरला किसी हम कौन है पीनारे बीजयन राग्जोपाल आरिप मौहमद खान क्यापिटल तिर्वेंदरम पूरम अगला प्रस्त हमारे सामने है एक steam launch किया गया है क्वेस्टन को अच्छे से समझ लेना scheme का नाम है आपका सिव भोजन यह scheme जो है यह महराष्ट की जो सरकार है न सिव सेना उनके द्वारा launch किया गया है यह सिव भोजन ठीक है अब यह scheme के अंदर है क्या पहले आप यह answer सुन लो इसका answer क्या होगा आपका option number D महराष्टरा ठीक है अब यह जो सिव भोजन scheme है इसके अंदर क्या होगा जितने भी गरिब लोग है उनको 10 रुपए में जो है वो खाना दिया जाएगा इस scheme के अंदर जिस scheme का नाम है सिव भोजन महराष्ट की सरकार सिव सेना ने ये launch किया है तो बहुत अच्छा बात बोल सकते हो इस चीज को आप सबी अगला प्रस हमारे सामने है सहित्यकार डॉक्टर गोलक चंदर गोस्वामी जिनका हाल ही में निधन हो गया है वह किस चीज में प्रसीत थे तो वह एक विद्द्वान थे option number c यानि वह एक जो क्या थे scholar option number आपका c अगला प्रस हमारे सामने किस राज की सरकार ने सोड सम्मत्ती से राज विधान परिसत को खतम करने का प्रस्ताव पारित किया है यानि यहाँ पर बोला जा रहा है किस राज की सरकार ने राज विधान परिसत को खतम करने का प्रस्ताव जो है वो पारित किया है और वो सरकार है आपका आंध्रपरदेश, आंध्रपरदेश का कैपिटल हाइद्राबा, राध्युपाल कौन है वहाँ के, बिश्व भूसन हरिश्चन, और मुख्य मंत्री तो Y.S. जगन मोहन रिड्डी, अगला प्रसमारे सामने है, दा नेशनल हैंडलूम एक्सपो 2020 का उद्गाटन, यानि आप बोल सकते हो इसका आयोजन कहां पर होने वाला है, और ये होने वाला है आपका उडिसा में, यानि भूबनेस्वर, उडिसा का राजधानी भूबनेस्वर में, और उडिसा के सीम कौन है तो आप सभी को पता है न सामने है, मददाता जागरुता के लिए चुनाव अयोग पुरुसकार किसने जीता है, और ये आवड जीता है आपका दा हिंदू तामिल, आपसो नमबर आपका C, अगला प्रस हमारे सामने है, ये क्वेस्टन काफी इपोर्टेंट है, आप अच्छे से देख लिए एक बा बात कर रहा है कि Tennis Federation जीवन अध्यच के रूप में किसे नामित किया गया है, किसको नोमिनेट किया गया है, लाइफ प्रसीदेंट के रूप में Tennis Federation का, और ये निक्त किया गया है आपका आपसो नमबर भी अनील खना, याद रखिएगा, ASEAN Tennis Federation के लाइफ प्रसीदेंट क रूप में किसे नामित किया गया है तो उनका नाम है आपका अनील खन्ना ठीक है अगला प्रस हमारे सामने है राष्टि अल्प संख्यक आयोग ठीक है कि सचीव की रूप में किसे निउक्त किया गया है और इसका एंसर क्या है आपका भारत बी अनन्द अगला प्रस हमारे सामने है भारतिया बैंक संग यानी इंडियन बैंक एसोसियेशन के मुख्य कारिकरी के रूप में किसने कारिभार समाला है और उनका नाम है सुनील महता आपका दी बहुत इपोर्टेंट क्वेस्टन है पहले रजनीस कुमार थे लेकिन याद रखिएगा अभी किसको बनाया गया है आपका सुनील महता को आपका दी अगला प्रस हमारे सामने हाली में उजीवन लगू वित्व बैंक के निदेशा क किसने कदम रखा है नहीं किसने इस्थीफा दिया है यहां पर होगा हिंदी में तो कदम को काट दीजिएगा हाली में उजीवन लगू वित्व बैंक के निदेशक यानि डारेक्टर के पस से किसने इस्थीफा दिया है और इस्थीफा दिया है आपके सचीन बंसल आप्शन नमबर आपका B अगला प्रस्तमाने सामने है तिसरा ग्लोबल आलू कंकलेव किस सहर में अजित किया जा रहा है और आप सभी को पता है मोधी जी ने इसका उधाटन किया था और कहां पर गुजरात के गांधी नगर में ओप्सन नमबर आपका C ठीक है और गुजरात के CM कौन है बिजयरुपानी राध्युपाल अचार देब्रत और कैपिटल तो वो है आपका गांधी नगर अगला प्रस्त हमारे सामने है तिफिन के लिए ऑक्सफोर्ड बहुत important question है ये वाला भी Oxford bookstore book cover पुरुषकार किसने जीता है ये टीफिन एक किताब है एक पुस्तक है जिसके अंदर 500 खाने की विदी को बताया गया है रेसिपी बोल सकते हो ठीक है और ये पुरुषकार दिया गया है आपका इसनेहा पमनेजा को option number आपका D अगला प्रसमारे सामने विने सिना को उनकी योगदान के लिए जाना जाता है और हाल ही में उनका निधन हो गया है आपको बताना है वो किस चीज में प्रसिद थे या किस चीज से वो जुड़े हुए थे तो मैं आपको बता दू विने सिना बहुत अथे प्रोडूसर थे यानि वो फिलिम से जुड़े हुए थे अगर इनकी मैं एक दो मुवी की नाम बताऊं अगर मुझे याद हो तो तो एक तो मुवी याद आता है मुझे अंदाज अपना अपना अमिताप का नसीब बोल सकते हो ऐसे फिलिम के ये प्रोडूसर थे तो बहुत बड़ा नाम है वॉलिवूड में तो याद अखना विने सिना जी का हाल ही में निदन हो गया है जो एक वो क्या थे प्रोडूसर थे जो फिलिम से जुड़े हुए थे अप्सन नमबर आपका अगला प्रस्त हमारे सामने है सुप्रीम कोट ने भारत में किस जानवर को लाने की जो अनुमती है वो दे दिया परमिसन दे दिया गया है अलाउट कर दिया गया है तो वो जानवर है आपका अफ्रिकन चीता आप्सन नमबर आपका C ठीक है और आजका आपका पहला प्रस्त ये है कि South Africa का राष्ट पती का नाम वहां का मुद्रा का नाम और वहां का जो राजधानी है उसका नाम आप सभी को कॉमेंट करकर बताना है यह आपका आजका पहला प्रस्त न है ठीक है अगला प्रस हमारे सामने है भारत के NTCAA प्रस्ताव पर 29 जैनवरी को किस संसत द्वारा चर्चा की गई है अब यहाँ पर तो बहुत जन को देखने में आ रहा है कि CAA का फुल फ्रॉम पता नहीं है तो याद रखना Citizenship Amendment Act ठीके और इसके बारे में जो इंडिया में जिसका बवाल लेकर चल रहा है बहुत दिन से इंडिया में इसकी चर्चा जो है वो European Parliament में तक हुआ है ठीके option number A यानी CAA का जो चर्चा है वो European Parliament तक हो गया है समझ रहा है ना कितनी बड़ी बात फैल गई है अगला प्रसमारे सामने है सुनिता चंद्रा जिनका हाल ही में निधन हो गया है वो एक पुर्व खिलाड़ी थी किस गेम का तो वह एक hawkी महिला खिलाणी थी और ये Indian टीम की captain भी रह चुकी है ये भी आप याद रखियेगा अगला प्रसमारे सामने है कतार के नए परधान मंतरी का नाम आप सभी को comment करकर बता ना है और कतार के नए परधान मंतरी का नाम क्या है तो उनका नाम है सेख खालिद बिन खलिफा बिन अब्दुल अजीज अल्थानी बाप्रे ये नाम काफी बड़ा है याद रखिएगा क्या नाम है मैं एक बार और आप सभी को जो है वो रिपीट कर दे रहा हूँ सेख खालिद बिन खालिफा बिन अब्दुल अजीज अल्थानी यार माब आपने भी सोच समझ के नाम रखेंगे इतना बड़ा ठीक है ये कतार के नए परधान मंत्री है अगला प्रसमारे सामने हैं मार्क सेरे जो किस देश के परधान मंत्री थे जिन्हों ने अपने इस्थ इस्तिफा की घोसरा कर दी है तो मार्क सेरे जो है वह सोल्वेनिया के परधान मंत्री थे जिन्हों ने अभी इस्तिफा की घोसरा कर दी है और एक बात याद रखेगा सोल्वेनिया का कैपिटल याद रखना है आप सभी को मुद्रा वहां का याद रखना है और वहां के रा यहां पर बोल रहा है अमेरिका में भारत के राजदूत के रूप में किसे निउक्त किया गया है और उनका नाम है आपका तरण जीत सिंग संदू, option number आपका D, अगला प्रस हमारे सामने है, वार्सिक ग्रेमी पुरुसकार जो है, वर्स 2020 का record किसने जीता है, Annual Grammy Awards जो आपका ये आयोजिन हो रहा था, आपका Grammy Award का उसमें Record of the Year 2020 का पुरुसकार किसने जीता है, और ये जीता है आपका Billy Ellis ने, option number आपका C, तो ये थे आपके important current affair, 2 और 3 February का class लंबा था, क्यूंकि 2 दिन के current affair को cover करना था, सो जितने भी मेरे भाई वैन देख रहे हैं, सभी को बहुत बहुत गुद मॉर्णिंग, आपका दिन बहुत अच्छा हो, और जाने से पहले बोलूँगा, class के timing को देख लेना, खास करकर आज का math class काफी special होने वाला है आप सभी के लिए, सो मेरे जितने भी भाई वैन देख रहे हैं, सभी को पहले तो बहुत बहुत गुद मॉर्णिंग, आपका दिन बहुत अच्छा हो, और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा, दोनों का ही खयाल लगेगा, ठीक है? चलिए!